इम्रान परताव गड़ी पूरी कौं को घुस पैठिया पुकारा गया मचली मंगल सूत्र भैस से होते हुए मुझरा जैसे शब्दों से भाषनों को सजाया गया चुने हुए मुख्यमंत्रियों को जेल भेजा गया महरास्ट्रा में राजनेतिक दलों को तोड़ा गया उनके सिंबल छीने गए चाहे वो शूसेना हो चाहे वो NCP हो विपक्ष के सबसे बड़े दल के बैंक एकाउंट को फ्रीज किया गया उसके बाद मोधी सरकार चुनाओ लड़ने के लिए जनता के दर्बार में गई लेकिन वाहरी जनता जनता ने दिखा दिया कि दर्द की हद से गुजारे तो सभी जाए जाएंगे तैरें या डूबें किनारे तो सभी जाएंगे कोई कितनी भी बुलंदी पे चला जाए मगर आस्मानों से उतारे तो सभी जाएंगे जनता ने दिखा दिया इस देश की मैं महा महिम राष्टपती महोदिया के भाशन पर चर्चा करने के लिए अभी भाशन पर मजबूरिया होती हैं सरकार की तारीफ करनी पड़ती है लेकिन जिस एक शब्द के इर्दगिर्द पुरा भाशन बुना गया था वो था अम्रित काल सभापती महोदय चात्र नौकरी मांगने पर लाठियां खा रहे हैं दो जून की से निर्वस्त्र करके घुमाई गई बेटिओं से पूछूं कि अम्रित काल आ या है या नहीं आया है कभि कभि मेरा मन करता है सभापती महोदय कि देश के लिए ओलंपिक लाने वाली बेटियां जो इसी जन्तर मंतर पर घसीटी गई उनसे पूछूं कि अमरितकाल आया है कि नहीं आया है कभी-कभी मेरा मन करता है कि रात के दो बजे बिना परिवार की मर्जी के हातरस में जलाई गई उस दलित बिटिया जो बलतकृत थी उसको स्वर्ग में संदेशा भेजू और उससे पूछूं कि आया हुआ अमरितकाल तुम्हे दिख रहा है या नहीं दिख रहा है कभी-कभी मन करता है कि मैं बिलकीस बानों से पूछूं कि देश में आया हुआ अमरितकाल तुम्हे नगें दिख रहा है या नहीं दिखराए, कभी-कभी मन करता है कीड के कपड़े खरीद कर लोट रहे सत्रा साल के हाफिज जुनैद से पूचू हूँ जिसे बलप गड़ में ट्रेन में लिंज करके मार दिया गया, या अमरित्काल आया है या नहीं आया है, कभी-कभी मन करता है कि तवरेज अंसारी की बिद्वा से पूछू कभी कभी मन करता है कि सहारनपूर के उन तीन बच्चों से पूछू जिनने च्छतीस गड़ में लिंच करके मार दिया गया सभापती महोदे कभी-कभी मन करता है कि मैं गुजराद के चिखोदरा में क्रिकेट मैदान में लिंच करके मार दिया गया सलमान बोहरा के परिवार से पूछू कि अम्रित काल आया है या नहीं आया है कभी-कभी मन करता है कि मैं अलीगड के औरंगजेव उर्फरीद से पूछूं जिसे लिंच करके मार दिया गया और बाद में उसी मृतक के उपर डखेदी का मुकदमा काइम किया गया सभापती महोदय ये कैसा अमरितकाल है जिसके अविभाशन में स्वास्त पर सिर्फ आधे मिनिट पर चर्चा हुई कैंसर के मरीज दिन बदिन बढ़ रहे हैं हार्ट अटेक से हसते खेलते बच्चे जान गवा रहे हैं कभी क्रकेट के मैदान में कभी जिम में और इस सरकार के पास स्वास्त पर बात करने के लिए आधा मिनिट है सभापती महोदय कोविड वैक्सीन को लेकर के लंदन की अदालत से जो तथ देश के सामने आए हैं उन्होंने भै फैला रखा है कॉंग्रेस की सरकारों ने भी चेचक, पोलियो और प्लेग जैसी महमारियों के टीके लगवाए लेकिन न तो कभी सर्टीफिकेट पर अपना फोटो छपवाया और न कभी उसके नाम पर ओट मांगे maioror कांग्रेस की सरकारों ने ये किया है लेकिन इन सरकारों ने क्या किया है मोदी जी ने क्या किया है कि राजनेतिक दलों को तोड़ा और तोड़ करके चुनाओ लड़े और चुनाओ लड़ने के बाद सब्सक्राइब भी आशातीत सफलता प्राप्त नहीं हुई है, सभापती महोदे अंति में एक मिनिट आप से लूगा, मुझसे बहुत सारे सभापती महोदे में अंति में यही कहना चाहता हूँ, चुनाओ समाथ हो चुके हैं, सरकार बन चुकी है, लेकिन मुझे इस देश के पृधान मंतरी जी से ये कहना है, कि आप नारे लगाते थे सबका साथ, सबका विकाष, चुनाओ के बाद, अंतिम बाद सरकीये, खूटी सक्षी अदाकार, अंतिम बात स है सर माँ देख रहा हूं सर मुस्पर माँ देख यह थैंक यू सर मोजी on the point of time सुने से I am losing my time sir आप भी बोलने जिए आप भी बोलने कितने ड्वाइजर से आपके बता जिए